नमस्कार, Quick News प्रोग्राम में आपका स्वागत है हम टॉपिक कवर करेंगे अमीर देशों ने क्यों किया जैव विविद्था कोश का विरोध कनाड़ा के मॉन्ट्रियल में चल रही Conference of Parties की पंदरवी बैठक में जैव विविद्था के संरक्षन के लिए वैश्विक कोश के निर्माण का विक्सित देश विरोध कर रहा है आपको बता दें कि प्रिथ्वी के जंगलों, महासागरों और प्रजातियों को बचाने के उद्देश से संयुक्त राष्ट जैव विविद्था संमेलन की Conference of Parties की पंदरवी बैठक मॉन्ट्रियल में चल रही है बैठक के दोरान भारत, इंडोनेशिया, ब्राजील और अफरीकी देशों ने दस बिलियन डॉलर के जैव विविद्था कोश के निर्माण की मांग की है इन देशों का कहना है कि पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा के लिए वैश्विक GDP का एक प्रतिशयत खर्च करने की आवशकता है वरतमान में वैश्विक GDP का एक प्रतिशयत करीब 10 बिलियन डॉलर साल आना होता है लेकिन विखित देशुन द्वारा इस नए वैश्विक कोश के निर्माण का विरोध इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इसके निर्माण में बहुत ज़्यादा वक्त लग सकता है दर असल वैश्विक पर्यावरन सुविधा को बनाने में साथ साल लग गये हैं जो वर्तमान में जैव विविजिता के लिए मुख्य बहुपक्षी विती तंत्र है। विभिन्य देशुंद्वारा इस फंड में इसके मौझूदा चक्र 2022 से 2026 के लिए 5.3 बिलियन डॉलर देने का वादा किया गया है। इसलिए विक्सित देशों का मानना है कि मौझूदा धन का उपयोग करना ही पहतर होगा। हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें इस्टडी IQIAS हिंदी